मुझे आज भी याद है जब 2020 में मेरा क्लास ट्वेल्थ CBSE का रिजल्ट आया था और मुझे मालूम चला था कि मैंने 95.6% स्कोर किया और अपने स्कूल में टॉप किया है, तो मैं बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं था, क्योंकि मुझे मालूम था कि मेरा रिजल्ट आसपास ही आने वाला है। रीज़न, मैं चेकर को बता के आया था कि मुझे अपने आंसर्स के लिए कितने मार्क्स चाहिए। Hello everyone, my name is Guru Tenguriya, co founder of TheTwinBros YouTube channel. मैंने जो भी कहा है सच कहा है, आप वीडियो देखते रहिए, आपको सब पता चल जाएगा। इससे पहले हम वीडियो चालू करें, मैं आपको जल्दी से बता देता हूं कि आज की वीडियो में हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप आंसर राइटिंग में जेन्युइनली इंटरेस्टेड हैं तो ही ये वीडियो देखिएगा और पूरी देखिएगा। मैं नहीं चाहता आप आधी वीडियो देखें, कुछ गलत समझ लें और फिर Board Exam में आपकी दिक्कत हो, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा विनाश का कारण होता है। अब सीधे मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे भाई क्या आंसर राइटिंग अब इतनी इंपॉर्टेंट हो गई है कि इसके लिए कोर्स बनाना पड़ जाए। दूसरे नंबर पर मैं आपको कोर्स रिलेटेड बातें बता रहा हूँगा और आखिरी में कोर्स का एक टीजर मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको आइडिया लग जाए कि कोर्स में क्या-क्या देखने को आपको मिलने वाला है। अब सीधा वीडियो को चालू करते हैं। हम बात करते हैं कि आंसर राइटिंग इतनी इंपॉर्टेंट है कि अब इस पर एक कोर्स बनाना पड़े, तो जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उसको सुनने के बाद आप भी बोलेंगे हाँ। सबसे पहले यार यूट्यूब पर आप सर्च करिए how to write answers in board exams, तो आपको हज़ारों लाखों वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें बहुत सारी बातें बताई गई हैं। आंसर बड़े लिखना चाहिए, हो सके तो फ्लो चार्ट्स बनाना चाहिए, पॉइंट्स में आंसर लिखना चाहिए और ना जाने क्या क्या। लेकिन ये सारी वीडियो एक क्वेश्चन मार्क के आगे हार जाती हैं और वो है क्यों। ये जो चीज़ें जो बताई गई हैं वीडियो में, इनको फॉलो क्यों करना है। और एक और बड़ा क्वेश्चन कि वीडियोस में जो चीज़ें बताई गई हैं अगर मैं इनको फॉलो नहीं करता हूं तो मैं एक टॉपर क्यों नहीं बन सकता, मैं Board Exam में अच्छे मार्क्स स्कोर क्यों नहीं कर सकता। मैं आपको एक छोटा सा टास्क देता हूं यार, आप गूगल पर जाइए और पिछले 10 सालों की टॉपर्स आंसर शीट डाउनलोड कर लीजिए। क्या वो सारी आंसर शीट सेम रहती हैं? क्या सबने सेम आंसर लिखे होते हैं? इसका आंसर है बिल्कुल भी नहीं। हर आंसर शीट अपने आप में यूनिक होती है। किसी ने बड़े आंसर लिखे होते हैं, किसी ने छोटे लिखे होते हैं, किसी ने फ्लो चार्ट पॉइंट्स बनाया होता है, किसी ने नहीं बनाया होता, लेकिन वो सब टॉपर होते हैं। मतलब कुछ तो ऐसा है यार जो आपको नहीं पता लेकिन उन टॉपर्स को पता था। लेकिन इस कोर्स के बाद वो सारी चीज़ें आपको भी पता लग जाएंगी, घबराने की कोई भी बात नहीं है। हमारे साथ होता यही है यार कि हमें स्कूल में, घर में बहुत सारी चीज़ें बता दी जाती हैं कि Board Exam में अगर कोई क्वेश्चन का आंसर ना बन रहा हो तो मन से कुछ भी लिख देना, चैप्टर की समरी लिख देना, कुछ मार्क्स तो मिल ही जाएंगे। वर्ड लिमिट को फॉलो मत करना, आंसर एकदम बड़े-बड़े लिख कर आना। और जब Board Exam खत्म हो जाए तो बस दुआ करना कि चेकर अच्छा मिले, क्योंकि चेकर का अगर मूड ऑफ होगा तो आंसर कितने भी अच्छे हों आपको तो क्रॉस पे क्रॉस मिलने वाले हैं अपनी आंसर शीट में। अब इसमें से कितना सच है कितना झूठ ये आपको नहीं पता होता, आप सीधा Board Exam के प्रिपरेशन में लग जाते हैं। मैं पिछले 2 साल से यूट्यूब पर हूँ, हज़ारों बच्चों को पढ़ाया है। पिछले सेशन में तो हज़ारों बच्चे ऐसे हैं जिन्हें 95% प्लस भी स्कोर किए हैं और कुछ बच्चों ने ऑल इंडिया रैंक भी निकाली है और उनने भी हमारे चैनल से ही पढ़ाई करी थी। मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ यार आंसर राइटिंग कितनी इंपॉर्टेंट होती है, तो आंसर राइटिंग को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आपने बहुत बार देखा होगा कि कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं जो स्कूल में टॉपर होते हैं, बहुत अच्छा स्कोर कर रहे होते हैं, लेकिन Board Exam में उनका परसेंटेज गिर जाता है। और कुछ होते हैं जो स्कूल में इतना अच्छा नहीं कर रहे होते लेकिन Board Exam में उनका स्कोर बहुत अच्छा होता है।
रीज़न है आंसर राइटिंग। स्कूल में पेपर जो बनते हैं उनकी चेकिंग जैसी होती है, वो पूरा एक अलग ही सीन होता है। Board Exam में आपकी कॉपी एक ऐसा चेकर चेक कर रहा होता है जो आपको पर्सनली जानता भी नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ आपके आंसर से आपको जज कर रहा होता है। इतना तो आप भी समझदार हैं, ये जानते हैं कि दिमाग में चाहे कितना भी नॉलेज क्यों ना हो, अगर उसको हम बोलकर और लिखकर एक्सप्रेस नहीं कर सकते तो वो नॉलेज किसी भी काम का नहीं है। फिर इसके बाद अगर हम इस कोर्स की बात करते हैं तो ये कोर्स अराउंड वन आवर का होने वाला है। एक घंटे का कोर्स है, लेकिन उसमें बहुत कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। इस कोर्स को हमने चार वीडियोज़ में डिवाइड कर दिया है। पहली वीडियो फाउंडेशन का काम कर रही होगी और फोर्थ वीडियो को आप चेरी ऑन द केक बोल सकते हैं। पहली वीडियो में कुछ मिथ्स हैं जिन्हें हम बस्ट करेंगे, क्योंकि अगर हमें सच पता ही नहीं होगा तो सच की राह पर हम आगे कैसे बढ़ेंगे। उसके बाद दूसरी वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई आप कैसे चेकर को बता सकते हैं कि आपको अपने आंसर के लिए कितने मार्क्स चाहिए। ये दूसरी और तीसरी वीडियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। फिर थर्ड वीडियो में हम सेकंड वीडियो को ही फॉलो कर रहे होंगे, उसमें जो चीज़ें हमने सीखी उसको देखकर अब हम देखेंगे कि वन मार्क्स से लेकर एट मार्क्स के कोई भी क्वेश्चन आ जाए उनके आंसर हम कैसे फ्रेम कर सकते हैं। और फोर्थ वीडियो में आपको आंसर राइटिंग प्रेजेंटेशन की टिप्स दे रहा हूँ, वही चेरी ऑन द केक का वो वीडियो काम कर रही होगी। तो जब आप ये चार वीडियोस पूरी देख लेंगे उसके बाद आपके अंदर से आंसर राइटिंग का डर पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। आप Board Exam में बस एक दुआ कर रहे होंगे कि क्वेश्चन ऐसे आए जो मुझसे बन रहे हो, मेरे सिलेबस में मैंने जो पढ़ा है उससे क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि अब आंसर लिखने से मुझे कोई नहीं रोक सकता, आंसर लिखते मुझसे बनता है। तो ये कोर्स की बात आती है। अब इसके बाद अगर बात करते हैं कोर्स आपको मिलेगा कहाँ पर, तो ये आपको मिलेगा हमारी एप्लीकेशन में। आप प्ले स्टोर में जाके सर्च कर सकते हैं The Twinbros और हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। ये कोर्स आपको हमारी वेबसाइट पर भी देखने को मिल जाएगा, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये कोर्स ज़रूर से परचेस कीजिए, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक आपको मिल जाएंगे। अब इस कोर्स का प्राइस क्या होने वाला है? कोर्स का प्राइस हज़ार नहीं है, पाँच सौ नहीं है, तीन सौ नहीं है, दो सौ नहीं है। फिलहाल ये कोर्स हम आपके लिए सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में लेकर आ गए। प्राइस इतना कम क्यों है? देखिए भाई, यहाँ पर हम कमाने नहीं बैठे हैं, हमारा एम है कि इंडिया का हर एक बच्चा आगे बढ़े। तो हमने प्राइस ऐसा रखा है कि हर एक बच्चा जो ये वीडियो देख रहा है वो उसको अफोर्ड कर सके। तो आपको प्ले स्टोर और वेबसाइट पे हमारा ये कोर्स मिल जाएगा। अभी के लिए 99 प्राइस है, फ्यूचर में प्राइस इंक्रीज हो तो उसका मैं अभी से आपको कुछ नहीं बता सकता। तो जितना जल्दी आप परचेस कर लेंगे उतना आपके लिए बेटर रहेगा। डिस्क्रिप्शन में पूरे आपको लिंक्स मिल जाएंगे। ये कोर्स कोई ऐसा मैजिक नहीं है कि आपको कुछ ट्रिक्स दे दी जाएंगी। ये कोर्स में हमने पूरे जितनी आंसर शीट है उन्हें एनालाइज किया है, अपने एक्सपीरियंस को यूज़ किया और ये कोर्स बनाया है। अब इसके बाद आपको लग रहा होगा थोड़ा टीजर वगैरह मिल जाता तो ज़्यादा अच्छा रहता, तो ऊपर एंड स्क्रीन में मैं टीजर डाल रहा हूँ, उस पर क्लिक करके आप इस कोर्स का टीजर देख सकते हैं। अगर आप कोर्स परचेस करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पूरे लिंक्स आपको मिल जाएंगे। अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं, Telegram में आप मुझसे पूछ सकते हैं।